गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर फोर का paste command, copying an image and zooming an image इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो पेस्ट कमांड मतलब क्या होता है देखो, it is use to paste your copied object और file to any other place. तो जो कुछ भी कमांड हम, जो कुछ भी इमेज जो होता है जिसको हम कॉपी या कट करे होते हैं उसको वो पेस्ट करता है, ठीक है। कट मतलब हम पढ़े थे पहले क्लास में, कट मतलब क्या होता है, पिक्चर में से कुछ आधा, जो पिक्चर का जो आधा हिस्सा होता है उसको काट के ले जाना। तो कट का हम पढ़े थे, वो जो आधा पिक्चर हम कट करके ले गए थे उसको कहाँ पे पेस्ट करना है, तो देखो स्टेप फोर यहाँ पे दिया है, click on paste from clipboard group. Now the image that you have cut will reappear on the top left corner of the drawing area. पहले हम क्या करेंगे, हमारा जो क्लिपबोर्ड ग्रुप होता है, ठीक है, वहाँ पे पेस्ट बटन पे क्लिक करेंगे। देखो जो पिक्चर हम कट करे थे वही वाला पिक्चर हमारे कॉर्नर में अपीयर हो रहा है, लेफ्ट कॉर्नर में अपीयर हो रहा है। तो स्टेप फाइव देखो, place the pointer on it and drag it to the desired location. अब हम उसके ऊपर क्या करेंगे, हमारा जो पॉइंटर होता है माउस का पॉइंटर, उसके ऊपर रखेंगे और उसको जो पिक्चर को जहाँ पे रखना है उसी एरिया के साइड हम उसको ड्रैग करके ले जाएंगे, ठीक है। और हमारा जो माउस जो पॉइंटर होता है, जो माउस में जो लेफ्ट बटन हम क्लिक करके उसको ड्रैग करते हैं, लेफ्ट बटन को छोड़ देंगे। समझ में आ गया कट कैसे करना है और पेस्ट कैसे करना है। कोई भी पिक्चर का आधा हिस्सा को कट करके हम उसको एक नई जगह पे मूव कर सकते हैं और कॉपी भी कर सकते हैं। तो देखो copying an image, you can make duplicate copy of an image और drawing, follow the given steps. Copy मतलब क्या, हमारा जो इमेज होता है वहाँ पे जो छोटे छोटे शेप्स या जो कुछ भी हम ड्राइंग करे होते हैं उसका हम कॉपी भी कर सकते हैं, उसका एक डुप्लीकेट भी बना सकते हैं। तो देखो step one, click on select option from image group. पहले हम क्या करेंगे, हमारे जो इमेज ग्रुप है वहाँ पे हम सिलेक्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। Step two, select the part which you want to copy. उसके बाद हम हम क्या करेंगे, जो पिक्चर का जो पार्ट को हमको कॉपी करना है उसको हम सिलेक्ट करेंगे। Step three, click on copy from clipboard group. उसके बाद हम क्लिपबोर्ड ग्रुप में कॉपी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। Paste the part of drawing on the desired area. और हम अभी पेस्ट के बारे में पढ़े थे थोड़ी ही देर पहले, तो हम क्या करेंगे, कॉपी करने के बाद जहाँ जहाँ पे हमको पेस्ट करना है हम वहाँ पे क्लिक करके क्लिपबोर्ड ग्रुप में से पेस्ट बटन पे क्लिक करने के बाद हमारा जो ये देखो ये स्टार को हम कॉपी करे थे, देखो उसके बाद इसके इसके जैसा ही और भी दो तीन स्टार्स बन गए हैं। तो ये इसके जैसा ही हम दो तीन स्टार्स कॉपी करे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो zooming an image. Zoom means to increase और decrease the view size of the image. Zoom मतलब क्या होता है, हमारा जो इमेज होता है उसको हम दिखने में छोटा या बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। उसका जो साइज होता है सिर्फ दिखने में इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। जैसे मोबाइल में फोटो होता है, आप उसको जूम करके देखते हो कि नहीं, उसी तरह कंप्यूटर में भी जो हम ड्राइंग में बन, बनाते हैं पेंट में, उसको भी जूम कर सकते हैं। तो देखो step one, पहले draw a flower, flower draw कर लिए जैसे करके करना है। Step two, click on view tab. उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारा जो व्यू टैब है हम वहाँ पे क्लिक करेंगे। Step three, click on zoom in option to increase the view size. उसके बाद हमारा जो जूम इन ऑप्शन है हम वहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। Step four, click the zoom out option to decrease the view size. उसके बाद जूम इन में क्लिक करने के बाद हमारा जो पिक्चर का जो साइज है वो थोड़ा बड़ा बड़ा होके हमको दिखाई देगा। अगर उसको हमको फिर छोटा करना है तो हम कहाँ पे क्लिक करेंगे, जूम आउट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। जूम इन मतलब पिक्चर का साइज इंक्रीज होगा, जूम आउट मतलब पिक्चर का साइज डिक्रीज होगा। Step five, for normal size of the view click on zoom to hundred percent tool. उसके बाद हम अगर पिक्चर का नॉर्मल साइज देखना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, हमारा जो ये हंड्रेड परसेंट टूल जो है हम ये बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये चैप्टर देखो आपका ख़त्म हो गया है, चैप्टर फोर पेंट। हम नेक्स्ट क्लास में इसका एक्सरसाइज डिस्कशन करेंगे, ठीक है।